नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है MukeshSahuOnlineClasses पर। प्रयोगशाला सहायक शिक्षक के लिए ऑनलाइन फॉर्म चालू हो चुका है और आपको यहाँ पे Physics जहाँ से आपके 40 नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे, बायोलॉजी वहाँ से 20 और केमिस्ट्री से 40, इस तरह से 100 नंबर के आपके पूरी, पूरे के पूरे साइंस से रिलेटेड होंगे। और जो 50 नंबर है उसमें जनरल नॉलेज, कंप्यूटर वगैरह पूछा जाएगा, जिसमें छत्तीसगढ़ से भी संबंधित पूछा जाएगा, करंट अफेयर भी पूछा जाएगा। तो जो मेन आपका मेजर, मेजोरिटी में जो पूछा जाएगा वो पूरा साइंस है, क्योंकि यह प्रयोगशाला सहायक शिक्षक विज्ञान है। ठीक है, चलिए आज हम देख रहे हैं कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। 20 क्वेश्चन है इस वीडियो में और 20 क्वेश्चन अगले वीडियो में बताऊंगा। इस तरह से 20-20 क्वेश्चन का मैं एक वीडियो लाता जाऊंगा जो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन है। इसे आप पूरा देखिए, पसंद आने पर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जिनके पास वीडियो ये भेज सकते हैं, जो इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनको आप जरूर ये शेयर कीजिए। चलिए आज का टॉपिक है आपका ध्वनि। मैं आपको टॉपिक से रिलेटेड प्रश्न बताऊंगा। आज का, आज का हमारा टॉपिक है ध्वनि, साउंड। चलिए पहला प्रश्न देख लेते हैं। ध्वनि तरंगों की प्रकृति होती है अनुप्रस्थ, अनुदैर्ध्य, अप्रगामी, विद्युत चुंबकीय। बहुत ही बार पूछा गया है ये प्रश्न, ध्वनि तरंगों की प्रकृति कैसी होती है। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। ये प्रश्न कई बार पूछा गया है, तो याद रखना अनुदैर्ध्य, अनुदैर्ध्य बोलते हैं ध्वनि तरंगों की प्रकृति को। अब अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा कथन ध्वनि तरंगों के लिए सत्य है? ये हमेशा ध्यान रखिए कि यहाँ पे सत्य पूछा गया है, कभी-कभी असत्य पूछा जाता है, तो हमें यहाँ बताना है कौन सा सत्य है, मतलब तीन गलत है और सिर्फ एक सत्य है। पहला ऑप्शन है इनको ध्रुवित किया जा सकता है, ये निर्वात में चल सकती है, शून्य डिग्री सेल्सियस पर इनकी चाल 332 मीटर प्रति सेकंड होती है, उपर्युक्त सभी कथन सत्य हैं। तो कौन सा कथन सत्य है ये बताना है। तो दूसरे का सी ऑप्शन सही होगा, जिसमें दिया है शून्य डिग्री सेल्सियस पर इसकी चाल 332 मीटर प्रति सेकंड होती है, ये सही है और बाकी तीनों गलत है। ध्रुवित किया जा सकता है, ये बिल्कुल गलत है। निर्वात में चल सकती है तो बिल्कुल ही गलत है। आपको याद होना है निर्वात, निर्वात मतलब हवा भी नहीं, हवा अलग चीज़ है और निर्वात अलग चीज़ है। निर्वात मतलब अंतरिक्ष में होता है जहाँ हवा भी नहीं होता, और निर्वात में ध्वनि तरंगों के लिए ये असत्य है कि ये इसमें चल सकती है, मतलब ध्वनि तरंगें निर्वात में नहीं चल सकती, उसे माध्यम की जरूरत पड़ती है ध्वनि तरंगों को। और उपर्युक्त सभी कथन तो ये भी, जब ये गलत है बी तो डी भी गलत हो गया। अब आपके पास ए और सी बचेगा, तो इनको ध्रुवित किया जा सकता है, ये भी गलत है, इनको ध्रुवित नहीं किया जा सकता। तो शून्य डिग्री सेल्सियस पर इनकी चाल 332 मीटर प्रति सेकंड होती है। ये बेसिक सा एक पढ़ा हुआ है स्कूल में, शून्य डिग्री सेल्सियस पर इनकी चाल 332 मीटर प्रति सेकंड होती है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो ऑप्शन सी इसका सही है, मैंने टिक लगा दिया है। प्रश्न तीन, अश्रव्य तरंगों की आवृत्ति होती है। अश्रव्य, अश्रव्य तरंगों की आवृत्ति होती है।
20 हर्ट्ज से कम, 20 हर्ट्ज से अधिक, 20,000 हर्ट्ज से अधिक, 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज। तो ये जो ऑप्शन डी है ये तो होगा ही नहीं, क्योंकि ये तो मनुष्य के द्वारा श्रव्य ध्वनि होती है जो मनुष्य सुन सकता है, 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज। तो ये ऑप्शन डी तो बिल्कुल भी नहीं होगा। अब ऑप्शन 3 का क्या हो सकता है? तो 20 हर्ट्ज से जो कम होता है उसे कहते हैं अश्रव्य तरंग, और जो 20,000 हर्ट्ज से अधिक होता है उसे कहते हैं पराश्रव्य। दोनों याद रख लीजिए, अश्रव्य बोले तो 20 हर्ट्ज से कम, पराश्रव्य बोले तो 20,000 हर्ट्ज से अधिक। और इन दोनों के बीच जो होता है वो होता है मनुष्य के द्वारा श्रव्य तरंगे। चलिए अब हम अगला प्रश्न देखते हैं कि क्या है अगला प्रश्न। प्रश्न क्रमांक 4 पूछ रहा है, पराश्रव्य तरंगें अल्ट्रासोनिक वेव्स होती हैं। 1000 से 10,000 हर्ट्ज आवृत्ति की अनुदैर्ध्य तरंगें, 1000 से 10,000 हर्ट्ज आवृत्ति की अनुप्रस्थ तरंगें, 20,000 हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति की अनुप्रस्थ तरंगें, 20,000 हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति के अनुदैर्ध्य तरंगें। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट से पूछा गया है कि पराश्रव्य तरंगें क्या होती हैं। यहाँ सीधा सीधा उसकी आवृत्ति हमें पता होना चाहिए और हमारा आंसर बन जाएगा। तो इसका जो सही आंसर है वो है 20,000 हर्ट्ज से अधिक जो होता है वो होता है पराश्रव्य तरंगे। अभी पिछले ही प्रश्न में बताया हूँ कि जिसका बीस हजार हर्ट्ज से अधिक होता है, 20,000 हर्ट्ज से अधिक होता है वो पराश्रव्य तरंगे होती हैं, और 20 हर्ट्ज से कम में वाला अपश्रव्य तरंगे। और इन दोनों के बीच जो होता है 20 से 20,000 हर्ट्ज वो होता है मनुष्य द्वारा श्रव्य तरंगे। तो ये आपको याद रखना है, 20,000 हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति मतलब पराश्रव्य तरंगे, बस ठीक है। अगला प्रश्न, पराश्रव्य तरंगे मनुष्य द्वारा सुनी जा सकती हैं, बिल्कुल गलत। अभी आपको बताया हूं एक ही देख, एक ही कॉन्सेप्ट से आपके कितने अलग अलग क्वेश्चन बन रहे हैं। एक कॉन्सेप्ट आपको याद होने पे ये तीनों प्रश्न का आंसर आप दे सकते हैं, 3 और 4 और 5 का। मैंने क्या बोला, 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच को ही सुन सकता है मनुष्य, और पराश्रव्य मतलब हो गया 20,000 से अधिक, तो वो बिल्कुल नहीं सुन सकता, नहीं सुनी जा सकती है ना, और नहीं सुनी जा सकती ये सही है, ठीक है, नहीं सुनी जा सकती, सुनी जा सकती है तो गलत हो गया, सुनी नहीं सुनी जा सकती है बिल्कुल सही है, आगे आपको देखने की जरूरत नहीं है। फिर भी आप देख सकते हैं कभी कभी सुनी जा सकती है, गलत है, इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं भी नहीं होगा क्योंकि नहीं सुनी जा सकती यहाँ ऑप्शन में दिया है, तो ऑप्शन बी 5 का सही है। तो देखिए कॉन्सेप्ट पता होने पे कैसे आपके प्रश्न बनते हैं, ठीक है। एक ये तीनों प्रश्न एक ही कॉन्सेप्ट से था, ऑप्शन प्रश्न 3, प्रश्न 4 और प्रश्न 5। अगला, पराश्रव्य तरंगों को सबसे पहले किसने सीटी बजाकर उत्पन्न किया था? तो इसका सही आंसर क्या होगा? न्यूटन ने, गाल्टन ने, हर्ट्ज ने, फैराडे ने। तो क्या है इसका आंसर? इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो है गाल्टन ने। ये सब बेसिक चीजें हैं जो हमने पढ़ा हुआ है। पराश्रव्य तरंगों को सबसे पहले किसने सीटी बजाकर उत्पन्न किया था? तो गाल्टन ने किया था। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्या है उसे हम देखते हैं। चलिए अगला प्रश्न क्या है, चमगादड़ अंधेरे में उड़ते हैं क्योंकि?
चमगादड़ पराश्रव्य तरंगें उत्पन्न करते हैं, चमगादड़ अश्रव्य तरंगें उत्पन्न करते हैं, चमगादड़ श्रव्य तरंगें उत्पन्न करते हैं, चमगादड़ को अंधेरे में अधिक दिखाई देता है। तो ऑप्शन डी तो इसका बिल्कुल भी नहीं होगा। ऑप्शन ए, ये पराश्रव्य तरंगें उत्पन्न करते हैं। पराश्रव्य तरंगें क्या होती हैं? जिनका जो अनुदैर्ध्य आवृत्ति जो होता है वो बीस हजार हर्ट्ज से अधिक होता है, जिसको मनुष्य नहीं सुन सकता, उसको चमगादड़ उत्पन्न करते हैं, इसलिए वो अंधेरे में उड़ते हैं। तो ऑप्शन ए इसका जो है दोस्तों वो सही है, चमगादड़ पराश्रव्य तरंगें उत्पन्न करते हैं, ये याद रखना है। अगला प्रश्न क्या है? कीड़ों तथा हानि पहुंचाने वाले तत्वों को घरों से दूर भगाने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। अल्ट्रासोनिक तरंग, रेडियो तरंग, इंफ्रारेड तरंग, सबसोनिक तरंग। इंफ्रारेड तरंग इसमें बिल्कुल नहीं होगा। इंफ्रारेड जो तरंग है दोस्तों वो आपके टीवी के रिमोट में उपयोग किया जाता है। कीड़ों तथा हानि पहुंचाने वाले तत्वों को घरों से भगाने के लिए आपने कई जगह देखा भी होगा, कई लोगों के घर में लगाया जाता है वो इलेक्ट्रॉनिक उपकरण। वो किस पे काम करता है? वो काम करता है अल्ट्रासोनिक तरंग। अल्ट्रासोनिक तरंग कीड़ों तथा हानि पहुंचाने वाले तत्वों को घरों से भगाने के लिए उपयोग किया जाता है। तो उसमें अल्ट्रासोनिक तरंग वाला टेक्निक होता है जो मशीन घरों में लगाया जाता है ना, कई जगह लगा होगा देखना आप, इलेक्ट्रॉनिक को मच्छर वगैरह भगाने के लिए उपयोग किया जाता है उसको, काकरोच, मच्छर, कीड़े मकोड़े ये सब भगाने के लिए, जिसमें छिपकली भी आ जाता है। तो अल्ट्रासोनिक तरंग होता है आपके कीड़ों तथा हानि पहुंचाने तत्वों को घरों से भगाने के लिए, और इंफ्रारेड जो तरंग है वो टीवी के रिमोट में उपयोग होता है। तो ये हो गया आपका सही आंसर ऑप्शन ए। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है ध्वनि तरंगें नहीं चल सकती। मैंने शुरू के प्रश्न में ही बताया है कि किसमें नहीं चल सकती। ऑप्शन डी निर्वात में नहीं चल सकती, क्योंकि ध्वनि तरंगों को माध्यम की जरूरत होती है। हवा भी एक माध्यम है, लोहा एक माध्यम है, जल माध्यम है, लेकिन निर्वात हवा नहीं होता। निर्वात मतलब कुछ भी नहीं, नथिंग, जो अंतरिक्ष में होता है, तो वहाँ ध्वनि नहीं चल सकती। अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है विमानों के आंतरिक भागों की सफाई में किसका उपयोग किया जाता है? पराश्रव्य तरंग, ऑक्जेलिक अम्ल, अश्रव्य तरंग, कार्बन डाइऑक्साइड। तो इसका सही आंसर जो होता है वो है ऑप्शन ए पराश्रव्य तरंग, और इसका जो अनुदैर्ध्य आवृत्ति होता है बीस हजार हर्ट्ज से अधिक होता है। यह आपको याद रखना है, यह आपको याद रखना है। तो विमानों के आंतरिक भागों की सफाई के लिए पराश्रव्य तरंग का उपयोग किया जाता है। अगला प्रश्न, श्रव्य परिसर में ध्वनि तरंगों की आवृत्ति क्या होती है? तो ये फिर चौथा प्रश्न आ गया, जो मैंने प्रश्न तीन चार पाँच बताया था, बिल्कुल वही कॉन्सेप्ट है। श्रव्य परिसर में मतलब जो सुनने लायक ध्वनि का जो विस्तार है वो कहाँ से कहाँ तक है? बीस हजार हर्ट्ज से बीस, बीस हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज। ऑप्शन ए इसका सही है। और बीस हजार हर्ट्ज से अधिक मतलब पराश्रव्य तरंग, और बीस हर्ट्ज से कम मतलब अश्रव्य तरंग, ये भी याद रखना है। और चमगादड़ बीस हजार हर्ट्ज से अधिक का ध्वनि उत्पन्न करता है, इसलिए उसको रात में उड़ता है। अगला प्रश्न, तरंग का वेग स्मॉल we, आवृत्ति स्मॉल एन तथा तरंग दैर्ध्य लैम्डा में संबंध क्या है? तो सीधा सीधा इसमें सूत्र पूछा है जो बेसिक है बहुत ही।
तो सूत्र आपको याद होना चाहिए। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। Option A V is equal to होता है N lambda, V is equal to N lambda, ये इसका सूत्र होता है। इसको याद रखना है, इसको याद रख लेना है। डायरेक्ट पूछ सकता है क्या संबंध हो सकता है, जहाँ पे v जो है तरंग का वेग है, n आवृत्ति है और तरंग दैर्ध्य लेमडा, तरंग दैर्ध्य को लेमडा से ही शो करते हैं, तो v is equal to N lambda, v बराबर n lambda, ये इसका आंसर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या है। चंद्रमा पर धरातल से दूर विस्फोट सुनाई नहीं पड़ता। वायुमंडल की अनुपस्थिति के कारण, चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण कम होने के कारण, ध्वनि तरंगों की तीव्रता कम होने के कारण, ऊपरयुक्त में से कोई नहीं। इसका सही आंसर जो है दोस्तों वो होता है वायुमंडल की अनुपस्थिति के कारण। देखिए ये भी उसी कॉन्सेप्ट से रिलेटेड है जो जो अभी पिछले प्रश्न में बताया कि ध्वनि के लिए आपको माध्यम की जरूरत है। चंद्रमा में माध्यम ही नहीं है, वहाँ तो वायु भी नहीं है, तो इस कारण से वहाँ वायुमंडल की अनुपस्थिति के कारण विस्फोट सुनाई नहीं पड़ता, क्योंकि विस्फोट क्या ध्वनि ही होता है, ध्वनि तरंग के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। तो सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, वायुमंडल की अनुपस्थिति के कारण, अर्थात वहाँ निर्वात है, वायुमंडल नहीं है, हवा भी नहीं है। अगला प्रश्न, चमगादड़ अंधेरे में उड़ सकती है क्योंकि अंधेरे में उसे साफ दिखाई देता है, उसकी आंख का प्यूपिल बहुत बड़ा होता है, वे अति तीव्र ध्वनि तरंगें पैदा करती हैं जो उसका नियंत्रण करती हैं, कोई भी चिड़िया ऐसा कर सकती है। पिछला एक प्रश्न था, बिल्कुल वही प्रश्न है, पर ऑप्शंस थोड़े चेंज हैं, लेकिन कॉन्सेप्ट वही है। वे अति तीव्र ध्वनि तरंगे पैदा करती हैं जो उसका नियंत्रण करते हैं, मतलब पराश्रव्य तरंगे, जिसका आवृत्ति अनुदैर्ध्य क्या होता है, बीस हजार हर्ट्ज से अधिक, बीस हजार हर्ट्ज से अधिक होता है, उसे कहते हैं तीव्र ध्वनि तरंगे। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या है, दो कथन दिया है और उसके बाद उसका ऑप्शन दिया हुआ है। कथन ए, चमगादड़ रात्रि में किसी वस्तु से बिना टकराए हुए ही उड़ता है। कारण, चमगादड़ों से इंफ्रासोनिक तरंगे निकलती हैं। तो इंफ्रासोनिक को ही हिंदी में अश्रव्य तरंगे कहते हैं, जो कि गलत है, क्योंकि चमगादड़ अल्ट्रासोनिक तरंगे निकालती हैं, जिसको हम कहते हैं पराश्रव्य तरंगे। तो देखिए एक ही कॉन्सेप्ट से कितने प्रश्न बन रहे हैं। ये ध्वनि चैप्टर हम देख रहे हैं, इसी से आपको समझ आ जाएगा कि एक चैप्टर में किस किस तरह से प्रश्न बन सकते हैं। मतलब कॉन्सेप्ट पता हो तो सभी प्रश्न आप सही टिक कर सकते हैं। चार ही ऑप्शंस रहेंगे तो आप उस हिसाब से अंदाज़ा लगाकर भी टिक कर सकते हैं। तो आर तो बिल्कुल गलत हो गया, तो जिसमें आर सही लिखा है वो तो ऑप्शन होगा ही नहीं। दोनों सही है नहीं भाई, दोनों सही नहीं हैं, दोनों सही नहीं हैं। ठीक है, आगे दूसरा क्या है, ए आर दोनों सही, ये भी गलत, परंतु आर ए का सही इस पर ये भी गलत है, ए सही है परंतु आर गलत है। तो जो ऑप्शन सी है वही सही आंसर है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। ए तो सही है, चमगादड़ रात्रि में किसी वस्तु से बिना टकराए हुए ही उड़ता है क्योंकि वो अल्ट्रासोनिक तरंग निकालता है, इंफ्रासोनिक नहीं। तो इसका ऑप्शन सी जो है वो राइट आंसर होगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या है, वायु में ध्वनि की चाल 332 मीटर प्रति सेकंड होती है, यदि दाब बढ़ाकर दुगना कर दिया जाए तो ध्वनि की चाल क्या होगी? तो दाब का ध्वनि पर कोई असर नहीं होता, उससे उसे प्रभावित नहीं किया जा सकता। 332 मीटर प्रति सेकंड ही इसका सही आंसर होगा। तो ये कॉन्सेप्ट बेस्ड प्रश्न है, इसको आपको याद रखना है। देखिए क्या बोल रहा है, वायु में ध्वनि की चाल कितना होता है, ऐसा भी प्रश्न आ सकता है सीधा कि ध्वनि, ध्वनि की चाल क्या होती है वायु में। तो 332 मीटर प्रति सेकंड, 332 मीटर प्रति सेकंड वायु में ध्वनि की चाल होती है। और दाब को आप कितना भी बढ़ा लो उससे उसका कोई फर्क नहीं पड़ता। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न, ध्वनि की चाल अधिकतम होती है। ध्वनि की चाल अधिकतम होती है वायु में, निर्वात में, जल में, इस्पात में। तो ध्वनि की चाल किसमें अधिकतम होती है ये बताना है। तो ध्वनि की जो चाल है दोस्तों वो इस्पात में अधिकतम होगी। इन चारों विकल्पों में इस्पात सही आंसर है क्योंकि ध्वनि की चाल ठोस में अधिक होता है तुलना, तुलनात्मक दृष्टि से, ठीक है। द्रव्य या हवा की तुलना में ठोस में अधिक होता है। तो इस्पात इसमें ठोस है, जल तो द्रव्य है, निर्वात तो वहाँ तो होगा ही नहीं वो, और वायु तो तीन अवस्था होती है, द्रव्य, गैस और ठोस। तो ठोस में सबसे अधिक होता है, उससे कम द्रव्य में और उससे कम वायु में। क्रम भी बता देता हूँ कि सबसे अधिक किसमें होगा, इस्पात में, फिर दूसरे नंबर में जल में, तीसरे नंबर में वायु में, घटते क्रम में, और निर्वात में तो वो चल ही नहीं सकता। अगला प्रश्न, बादल, बादलों की बिजली की चमक के काफी समय बाद बादलों की गर्जन सुनाई देती है, इसका कारण क्या है? तो बहुत ही आसान प्रश्न है। बादल ध्वनि तरंगों को रोक देते हैं, गर्जन बाद में उत्पन्न होती है, प्रकाश निर्वात में चल सकता है परंतु ध्वनि नहीं, प्रकाश की चाल ध्वनि की चाल से बहुत अधिक होती है। तो ये बहुत ही आसान प्रश्न है, इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, प्रकाश की चाल ध्वनि की चाल से बहुत अधिक है। जो प्रकाश की चाल है ध्वनि की चाल से अधिक है, इसलिए ऐसा होता है। दोनों एक साथ ही उत्पन्न होता है, गर्जन और चमक, लेकिन प्रकाश की चाल अधिक होने के कारण हमें बिजली की चमक पहले दिख जाती है और ध्वनि बाद में सुनाई देती है। तो ये आपका ऑप्शन डी इसका सही आंसर है, ऑप्शन डी। चलिए अगला प्रश्न क्या है वो भी देख लेते हैं। वायु में ध्वनि का वेग लगभग, फिर वही प्रश्न हमने देखा है, इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए 330 मीटर पर सेकेंड।
330 मीटर पर 330 मीटर पर सेकंड इसका सही आंसर है। ऑप्शन के आधार पर प्रश्न को उत्तर हमें बताना होता है। तो यहाँ पे 330 मीटर पर सेकंड दिया है तो ये सही होगा, क्योंकि 220 तो हो ही नहीं सकता, 232 भी नहीं होगा, 110 भी नहीं होगा। तो 332 लिखा हो या 330 लिखा हो वही सही आंसर होगा। अगला प्रश्न, ध्वनि के वेग का मान सबसे कम होता है। पहला ही अभी एक प्रश्न आया था, पूछा था, तो ठोस में सबसे अधिक, फिर उससे उसके बाद द्रव्य में, फिर उसके बाद गैस में, और तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन सी, ऑप्शन सी। पारा तो एक ठोस होता है जो द्रव्य अवस्था में पाया जाता है, तो गैस में सबसे कम होगा, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। तो आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों में इसको शेयर कीजिए। आपके लाइक से मुझे बहुत ही खुशी मिलती है और वीडियो बनाने के लिए प्रोत्साहन भी मिलता है। धन्यवाद आपका।